ट्रेडर्स, तो कैसे हो आप लोग। स्वागत है आपका फिर से एक नए market analysis वीडियो में। तो दोस्तों भी आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कल के लिए निफ्टी और बैंक निफ्टी में हमारा क्या व्यू रहेगा, कौन से लेवल्स रहेंगे जहां पे हम बाय और सेल प्लानिंग कर सकते हैं। तो चलिए अभी चार्ट की ओर चलते हैं। यहाँ से अभी आपके सामने ये निफ्टी 50 का चार्ट यहाँ पर लगा हुआ है और वन डे टाइम फ्रेम के ऊपर, और यहाँ पर मैं अपस्टॉक का ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज़ कर रहा हूँ, जो कि एक मतलब आप कहो कि ट्रेडिंग व्यू यहाँ पर पूरा फ्री में यहाँ पे आपको यूज़ करने को मिलता है। आप 3 से भी ज़्यादा फ्री में इंडिकेटर्स यहाँ पे लगा सकते हो और भी कई सारे फीचर्स आपको देखने को मिल जाएंगे। तो बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है अपस्टॉक। और अगर आप अकाउंट ओपन करना चाहो तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, आप हमारे लिंक के थ्रू वहाँ पे अकाउंट फ्री में ओपन कर सकते हो। और एनुअल मतलब जो AMC charges है आपको वहाँ पे मतलब ज़ीरो देखने को मिलेंगे, आपको कोई चार्जेस वहाँ पे भरना नहीं पड़ेगा। बाकी इंट्राडे जो भी है नॉर्मल सा वो आपको वहाँ पे देखने को मिल जाएगा 20 रुपये। तो चलिए अभी एनालिसिस की ओर ध्यान देते हैं। यहाँ पर अभी एनालिसिस की अगर बात करें डेली टाइम फ्रेम पे यहाँ पे लगा हुआ है। कल आपको जो लेवल्स दिए थे मैंने निफ्टी और बैंक निफ्टी में, एग्जैक्टली पॉइंट टू पॉइंट आपको वैसे ही यहाँ पर ट्रेड करने को देखने को मिला। मतलब जहाँ से हमने बाइंग के लिए प्लानिंग किया था वहाँ से बाइंग आती हुई देखने को मिली, और जो टारगेट आपको एग्जैक्टली जो दिए थे पॉइंट टू पॉइंट वहाँ पर हिट होते हुए देखने को मिले थे। मतलब ओवरऑल अगर बात की जाए तो जो हमने व्यू बनाया था, जो हम न्यूट्रल लेके जा रहे थे, जो लोग बियरिश बियरिश क्रैश हो जाएगा क्रैश हो जाएगा रिजल्ट्स को लेके, वो यहाँ पर होता हुआ देखने को नहीं मिला है। मतलब जो ओवरऑल हमने जो व्यू बनाया था कि रिजल्ट्स को लेकर अगर आप बियरिश हो रहे हो तो फिर आप यहाँ पे इग्नोर हो जाना, मतलब इग्नोर करना मार्केट को, बियरिश मूवमेंट को, और आपको मतलब एक पॉजिटिव व्यू लेके यहाँ पे चलना है, जैसे कि चार्ट के ऊपर आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि यहाँ पर आपको कहीं भी नेगेटिविटी देखने को नहीं मिल रही है। तो अभी भी अगर कहे तो चार्ट के ऊपर पॉजिटिविटी यहाँ पर बनी हुई है, कहीं भी अभी नेगेटिविटी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रही है। परंतु जो आपको लेवल्स अगर कल दिया था, अगर याद हो कि जहाँ से मार्केट गिरा था तो एग्जैक्टली पॉइंट टू पॉइंट वहाँ पे आके निफ्टी खड़ा हुआ है, है ना। तो अभी क्या है, मतलब यहाँ से क्रैश हो जाएगा, हो सकता है नीचे गिर जाए, फॉल हो जाए, परंतु अभी भी फ़िलहाल अगर देखें चार्ट के ऊपर तो कोई नीचे यहाँ पे नेगेटिविटी देखने को नहीं मिल रही है। तो हम क्या करेंगे, लेवल्स पे अभी भी ध्यान देंगे। लेवल्स हमारा कहेगा, भाव कहेगा कि यहाँ से अगर नीचे जाना है तो ही हम करेंगे, भाव को ही लेके। मतलब पता है आपको वो हर्षद मेहता वाला डायलॉग, भाव ही भगवान है। तो यहाँ पे प्राइस अगर कहेगा यहाँ से भी रिवर्स लेना है तो हम रिवर्स लेंगे, नहीं तो नहीं लेंगे। हालांकि अगर कैंडल्स आज का देखें, ग्रीन कैंडल है, डेली टाइम फ्रेम पे एक स्पिनिंग टॉप टाइप का है, तो कोई मेजर मतलब यहाँ पे वो कहे तो बियरिश व्यू या कुछ है नहीं। थोड़ा अगर आप देखोगे कुछ लोग कहेंगे यहाँ पे रिजेक्शन देखने को मिला है, वो कौन सा रिजेक्शन, वो आपको मैं 15 मिनट टाइम फ्रेम पे लेके जाऊँ यहाँ से, तो लास्ट के आधे घंटे में मतलब आपको एक फॉल देखने को मिला है, तो वो और कुछ नहीं प्रॉफिट बुकिंग है। क्योंकि इतना बड़ा अगर आप देखोगे अप ट्रेंड यहाँ से मार्केट ऊपर गया है, तो आप देखोगे तो कंटिन्यू ऊपर गया है, तो लास्ट में प्रॉफिट बुकिंग आना स्वाभाविक है, तो कोई घबराने वाली बात है नहीं। खास करके लेवल्स पे ध्यान दें, लेवल्स कौन सा है यहाँ पर, तो देखो पहले सेल साइड के लिए अगर बात करें, सेल साइड हमें कहाँ प्लानिंग करना है, सेल साइड कि आज का ये मतलब ये अभी भी ये सपोर्ट जो पहले रेसिस्टेंट था, कल जो आपको मैंने कहा था 350 के ऊपर हम बाय लेके चलना है, तो आज भी हमारे पास वही लेवल्स रहेगा। 360 का लेवल अगर ये ब्रेकडाउन करता है तो ही हम यहाँ से सेलिंग साइड के लिए जाएंगे, नहीं तो उसके ऊपर हमारा एक बाय the deep वाला व्यू, मतलब एक जो हमारा स्ट्रक्चर है अप ट्रेंड का, हायर हाई हायर लो, उसके हिसाब से हम यहाँ से चलते हो जाएंगे। मतलब ये अभी यहाँ से फिर से सपोर्ट लेके आगे और कंटिन्यू कर सकता है। तो आपको अगर 18,350-60 के आसपास अगर कल निफ्टी देखने को मिलता है तो आप वहाँ पे एक बार बाय करने का सोच सकते हो। मतलब आया सपोर्ट लेके वहाँ पे आगे कंटिन्यू करना चाहिए आपको, सपोर्ट फॉर्मेशन वहाँ पे डबल बॉटम या कुछ भी पॉजिटिव स्ट्रक्चर देखने को मिलना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि ब्रेक डाउन करके फिर और नीचे कंटिन्यू कर रहा है और आप वहाँ पे बाय बाय करते जा रहे हो, वो भी नहीं होना चाहिए। तो इसके ऊपर आप बाय करके चल सकते हो। सेल भी कहाँ करेंगे, 350 के नीचे ही, 350 300 का एरिया हमारे पास रहेगा, उसके नीचे हम सेल करने के लिए जाएंगे। अगर 5 मिनट पे आपको अगर देखा हो कुछ स्विंग लोज अगर आपको देखने को मिले तो 360 से लेके 300 का लेवल्स रहेगा, पर 360 के नीचे आप सेलिंग के लिए सोच सकते हो। और कहाँ तक टारगेट प्लान कर सकते हो आप, टारगेट प्लान की अगर बात करें तो आज के दिन का लो 80,290 फर्स्ट टारगेट, और सेकंड टारगेट की अगर बात करें तो 80,200 हमारा जो आपको एक मोस्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट जो दिया था वन डे टाइम फ्रेम पे, वो आपको अगर जोन भी आपको मैं यहाँ पे दिखा दूँ तो ये हमारा मोस्ट इम्पोर्टेंट सपोर्ट है, इसके नीचे ही हम बियरिश हो गए।
है ना। तो वो हमारा लेवल्स रहेगा। 200 तक ये नीचे जा सकता है यहाँ पे डाउन साइड के लिए। बाकी आपको ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ यहाँ पे चलना है। 360 का लेवल यहाँ पे ब्रेकडाउन हुआ तो ये हमारा मेजर सपोर्ट यहाँ पे रहेगा। बाकी ये 200 का EMA आपको ध्यान में लेके चलना है। हो सकता है यहाँ से 260, मतलब ये हमारा फर्स्ट टारगेट हमारा ये रहेगा और सेकंड टारगेट हमारा 200 रहेगा। तो इस तरह से आप यहाँ पे प्लानिंग कर सकते हो डाउन साइड के लिए। इसको थोड़ा अभी कलर्स और थिकनेस को बढ़ा देते हैं। तो ये हो गया 360 के नीचे सेल, ये first target, second target. First target मतलब 200 EMA कल आपको यहाँ पे आसपास देखने को मिल जाएगा और फिर से आप 200 से बाय करने का सोच सकते हो अगर वहाँ पे सपोर्ट फॉर्मेशन टिकता है, मतलब लेता है तो। अभी बाय कहाँ करना है, बाय के लिए तो आपको एक पहला व्यू आपको मैंने बता दिया कि तो 360 के ऊपर सपोर्ट लेता है तो आप वहाँ से भी बाय के लिए आगे कंटिन्यू कर सकते हो। अगर मान लो यहाँ पे साइडवेज ओपन हुआ और सीधा ऊपर जा रहा है, कंटिन्यू कर रहा है, या छोटा मोटा गैप अप ओपनिंग देखने को मिला, तो फिर आप 80,460 का जो आपको एक लेवल कहा था, जो एक पोजिशनल बेसिस पे भी आपको इसके ऊपर ही मैंने ट्रेड बनाने के लिए कहा था वीकली एनालिसिस वीडियो में, तो ये अभी हमारा फिलहाल एक मोस्ट इम्पोर्टेंट रेसिस्टेंट है। इसके ऊपर ही अगर सस्टेन होता है तो आप बाय कर सकते हो, मतलब इंट्राडे बेसिस की बात कर रहा हूँ। और आपको जो पोजिशनल व्यू दिया था, बाकी हमारा 200 के ऊपर एक बाय the dip वाला व्यू, मतलब एक पॉजिटिव सिनेरियो यहाँ पर बना हुआ है जो डेली टाइम फ्रेम पे आपको दिखाया था। तो इसके ऊपर हम बाय लेके चलेंगे 80,460 के ऊपर। आगे की अगर बात करें टारगेट हमारे पास कौन से रहेंगे, next target first scenario buy करने का 360, सेकंड 460। और टारगेट की बात करें अगर 360 से बात कर रहे बाय करते हो आप, वहाँ पे अगर आपको डिप मिलता है वो बाय किया तो फर्स्ट टारगेट आपका रहेगा ये 460 का, वहाँ तक वो जा सकता है डे I तक। और नेक्स्ट अभी 460 के आगे हमें लेवल्स देखने को मिलेंगे। फिर देखो नेक्स्ट रेसिस्टेंट इम्पोर्टेंट, यहाँ पे कोई मेजर रेसिस्टेंट हमें देखने को नहीं मिल रहा है पास में। मोस्ट इम्पोर्टेंट 18,700, फिर हमारे पास ये वाला रेंज ओपन हो जाएगा। बाकी आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ 80,560 का लेवल आप यहाँ पे पकड़ के चल सकते हो। मतलब ये फर्स्ट, सेकंड और थर्ड टारगेट आप ऐसे लेके चल सकते हो निफ्टी में। तो ये हो गया हमारा निफ्टी का व्यू। अभी चलते हैं बैंक निफ्टी में। बैंक निफ्टी में हमारे पास क्या रहेगा, बैंक निफ्टी के लेवल्स यहाँ पर चेक कर ले। 1 आवर का टाइम फ्रेम यहाँ पर भी हम लगा के यूज़ करेंगे। यहाँ पर बैंक निफ्टी में अगर आज देखोगे तो क्या हुआ, एक मतलब ऑल टाइम हाई एग्जैक्टली अगर कहे तो टच नहीं हुआ है, थोड़ा सा 10 पॉइंट से मतलब 0.10 पॉइंट से वहाँ पे थोड़ा सा रह गया है। एग्जैक्टली अगर बात करें तो नहीं वहाँ पे टच हुआ है। ऑल टाइम हाई भी यहाँ पर अभी भी नहीं बना है। तो जो मतलब अगर आपको डेली टाइम फ्रेम पे ले जाओ तो एग्जैक्टली वहीं पे जाके इसने क्लोजिंग दी है और कहीं ना कहीं उसी पॉइंट से हमें प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिली। तो ये अभी स्ट्रक्चर के हिसाब से अगर बात करें तो ये अभी भी कंटिन्यू कर सकता है जब तक 43,740 के ऊपर है तब तक बाय the dip वाला व्यू लेके चल सकते हैं डेली बेसिस मतलब डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से यहाँ पर। तो चलिए अभी इंट्राडे लेवल्स यहाँ पर अगर देख ले क्या है हमारे पास, क्या कहाँ पे बाय और सेल हम बना सकते हैं कल। तो थोड़ा लोड हो रहा है यहाँ पर। हाँ तो देखिए लेवल्स हमारे पास आ गए, सॉरी चार्ट ओपन हो गया 15 मिनट टाइम फ्रेम के ऊपर। बाय कहाँ करेंगे, बाय आज के दिन के हाई मतलब 44,155 यहाँ इसके ऊपर अगर क्लोजिंग देता है, मान लो साइडवेज ओपन हुआ, यहाँ ब्रेकर के ऊपर जाता है तो आप वहाँ पे आगे कंटिन्यू कर सकते हो ट्रेलिंग स्टॉप लॉस के साथ, क्योंकि अभी यहाँ से आगे ऑल टाइम हाई बनता हुआ देखने को मिलेगा हमें। और 200 200 150 200 पॉइंट यहाँ पे आप ट्रेल करके आगे कंटिन्यू कर सकते हो। सेल कहाँ करना है, सेल के लिए अगर देखें तो प्रीवियस स्विंग लो हमारा कौन सा निकल के आएगा, ये वाला, मतलब 44,000 के नीचे आप थोड़ा सेलिंग के लिए देख सकते हैं। 44,000 नीचे अगर वहाँ पे ब्रेक हुआ लेवल तो आप नीचे सेलिंग के लिए जा सकते हैं। टारगेट हमारे पास क्या रहेगा नीचे के साइड, नीचे ये 43,700 तक ये आ सकता है नीचे। यहाँ से फिर से आप बाय का व्यू बना सकते हैं अगर सपोर्ट लेता है तो, और यहाँ से बाय the dip view हमारा बना रहेगा डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से। तो ये हमारे पास सपोर्ट रहेगा। नेक्स्ट सपोर्ट अगर आप बात करें कि 44,000 ब्रेक हुआ तो हम 43,800 का लेवल हमारे पास नेक्स्ट आएगा। तो ये आप ऐसे सपोर्ट फॉर्मेशन मतलब ये लेके चल सकते हैं। 1 our time frame पे अगर आपको दिखाऊँ यहाँ पर तो मेजर बस यही सपोर्ट लेवल आपके पास रहेंगे, इसी हिसाब से आप ट्रेड प्लान कर सकते हो। 44,000 के नीचे ही आपको बियरिश होना है, इंट्राडे की बात कर रहा हूँ, और वो भी आपको फर्स्ट टारगेट 43,800 900 का रहेगा। सेकंड टारगेट हमारा मतलब ऑलमोस्ट रेंज रहेगा 43,700, यहाँ तक नीचे आ सकता है। यहाँ से फिर से हमको एक बाउंस देखने को मिल सकता है। बाय के लिए 44,150 इसके ऊपर ही हमें बाय थर्ड डिप वाला व्यू लेके चलना, सॉरी बाय लेके चलना है। बाकी अगर 44,000 के ऊपर अगर मान लो छोटा मोटा साइडवेज या तो खुला, तो यहाँ पे अगर डिप मिलता है तो 44,000 के ऊपर भी आप बाई लेके चल सकते हो और आगे कंटिन्यू कर सकते हो। तो वहाँ से आप अगर बाई करते हो तो फर्स्ट टारगेट हमारा 44,150 और आगे आप 150 150 या 200 पॉइंट का आप ट्रेलिंग स्टॉप लॉस साथ लेके चल सकते हो। बाकी दूसरा आपको मैंने कहा था लास्ट तो नहीं, फ्राइडे को मैंने आपको कहा था कि डॉलर पे नज़र बनाए रखना है। यहाँ पर अगर डॉलर इसके ऊपर सस्टेन करता है तो हमें एक नेगेटिविटी यहाँ पर देखने को मिल सकती है। हालांकि अगर देखें तो डॉलर उसके नीचे ही क्लोजिंग मतलब वहाँ पे ट्रेड करता हुआ देखने को मिल रहा है, जो 102,560 का लेवल है हमारे पास, क्योंकि उसके ऊपर अगर सस्टेन होता है डॉलर तो ही हमें निफ्टी और बैंक निफ्टी में दिक्कत देखने को मिल सकती है। मतलब वहाँ पे एक फिर हमें यूँ कहो कि थोड़ी नेगेटिविटी आती हुई देखने को मिल सकती है। कब? जब इसके ऊपर सस्टेन रहेगा डेली टाइम फ्रेम के बेसिस पे। हालांकि क्लोजिंग दिया था तो आज फिर से फॉल कर गया, तो आज उसके बेसिस पे आप अगर देखोगे तो आपने पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिला। तो डॉलर्स पे भी आप नज़र बनाए रखो। बाकी अगर दूसरी बात अगर कहे SGX Dow Jones क्या कर रहे हैं तो ऑलमोस्ट वो भी पॉजिटिव है, यहाँ पर रिकवर कर रहे हैं। डाउ जोन्स की अगर बात करें तो लगातार 3 दिन से लोअर लेवल से वो रिकवर करता हुआ देखने को मिल रहा है। आज भी अगर देखेंगे तो जो मतलब काइंड ऑफ अगर कहे तो हैमर टाइप कैंडल्स 3 दिन से लगातार डीप मार रहा है, तो फिर से रिजेक्शन लेके मतलब एक 200 EMA का यहाँ पर मतलब 200 EMA पे सपोर्ट फॉर्मेशन बनाता हुआ देखने को मिल रहा है, जो कि एक अच्छी बात है, पॉजिटिव बात है। वो यहाँ से रिकवर कर सकता है अभी आगे। तो ज़्यादा कोई अभी पैनिक वाला यहाँ पे सिनारियो है नहीं, जब तक लेवल्स ब्रेक नहीं होते तब तक पैनिक होना नहीं है, तब तक हम एक पॉजिटिव व्यू लेके चल सकते हैं निफ्टी बैंक निफ्टी में, ज़्यादा कोई डरने वाली बात है नहीं यहाँ पर। तो बस वीडियो इधर ही ख़त्म करेंगे, आज के इतना ही व्यू था हमारा निफ्टी और बैंक निफ्टी में। लेवल्स के साथ चलोगे तो ही अच्छा रहेगा, क्योंकि कल अगर आपने देखा होगा बहुत से लोग क्रैश क्रैश क्रैश, और हम ही यहाँ पर एक न्यूट्रल और पॉजिटिव, न्यूट्रल टू पॉजिटिव यहाँ पर व्यू लेके चल रहे थे और कहा था कि न्यूज़ को और डेटा को इग्नोर करते हुए हम सिर्फ चार्ट के ऊपर ध्यान देंगे। और चार्ट के ऊपर अगर हम देखें लेवल्स कितने एग्जैक्टली हमारे यहाँ पर काम करते हुए देखने को मिला है, मतलब एक पॉइंट टू पॉइंट यहाँ पर एक्टिविटी। अगर टारगेट की बात करें बैंक निफ्टी में देखोगे आप तो एग्जैक्टली आपको जो टारगेट दिया था वहीं से ही मतलब टारगेट हिट करके ये फॉल करता हुआ देखने को मिला है। और जो हमने बाइंग का जो सिनेरियो बनाया था वो एग्जैक्टली वहीं पे निफ्टी में भी वही वैसे ही हमको देखने को मिला।
एग्जैक्टली जो आपको बाय के लिए कहा था वहीं से बाइंग, और जहाँ पे प्रॉफिट बुकिंग के और कहा तो थोड़ा सा रह गया है, पर वो इतना तो आप मेरे लिए छोड़ सकते हो, है ना। तो एक अच्छा सा दिन रहा आज, प्रॉफिटेबल अच्छा खासा। तो चलिए वीडियो इधर ही हम ख़त्म करेंगे। वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दे, और चैनल पर नए हो इस तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे, और साइड में आपको बेल आइकन देखने को मिल रहा होगा, बेल आइकन को भी आप वहाँ पे ऑन कर दे, और ताकि जब भी मैं यहाँ पर वीडियो अपलोड करूँ तो आपको एक नोटिफिकेशन मिल जाए। तो वीडियो देखने के लिए thank you.